Types of diseases, types of diseases. चलिए, तो कितने टाइप के डिसीजेस होते हैं? एक बाय बर्थ होता है, बाय बर्थ, और उसको क्या बोलते हैं?
नहीं।
कंजेनाइटल,
कॉन्जेनाइटल,
ठीक है। और क्या होता है? एक होता है एक्वायर्ड, एक्वायर्ड डिसीज, ठीक है।
एक्वायर्ड।
और, और क्या होता है बेटा? और, और डिसीज का क्या है? अब एक्वायर्ड डिसीज जो रहता है, ठीक है, जो हम लोग गेन करते हैं, इसको और क्या बोल सकते हैं? ये इन्फेक्शियस डिसीज है, ठीक है, इन्फेक्शियस डिसीज है।
Non infectious sir acquired.
and Non infectious disease है, infectious and non infectious disease है। क्यों भाई मयूरेश इतना लेट क्यों आ रहे हो? मयूरेश बेटा, आप जो साढ़े आठ के बाद आएगा मैं बिल्कुल एंट्री नहीं दूँगा, ठीक है। आप वीडियो रिकॉर्डिंग देख लिया करना, आप कोई भी हो। हर एक चीज की गरिमा होती है, उस गरिमा का पालन करना जरूरी है स्टूडेंट्स को। हाँ जो आए थे, अच्छा ठीक है, जो भी लेट आते हैं, बहुत लोग लेट आते हैं, ठीक है, साढ़े आठ के बाद बिल्कुल नहीं, सवा आठ, साढ़े आठ, सवा आठ मान के चलो, क्योंकि थोड़ा सा मेंटेन करना जरूरी है। आप लोग, आप लोग, आप लोगों को कोई चीज़ सीखना है ना, कोई चीज़ आपको एक्सेप्ट करना है, कोई चीज़ पाना है, तो हमको सीखना है या पाना है तो हमको पहले से आगे आना है। आप पीछे खड़े रहोगे तो आपको कभी कुछ नहीं मिलने वाला, आपको हमेशा आगे आना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप आगे आओगे तभी कोई चीज़ मिलेगा, है ना। कोई मंदिर में जाते हो तो भाई पूजा करने के बाद जो प्रसाद होता है, मंदिर मस्जिद है जो भी है, तो, अ, पूजा करने में जो प्रसाद होता है तो पंडित हर एक के पास नहीं जाता है, आपको पंडित जी के पास जाना पड़ता है प्रसाद लेने के लिए। तो अगर आप पीछे खड़े रहोगे तो पीछे ही खड़े रहोगे, आपको आगे आना ही पड़ेगा, तभी आपको कुछ मिलेगा लाइफ में। पीछे रहोगे तो ऑब्वियसली पीछे रह जाओ, है ना। और आप छात्र हो, छात्र हो का मतलब क्या है, आपको हर एक चीज में एक्साइटमेंट होना चाहिए, हर एक चीज में आप सभी लोगों को बिल्कुल कॉन्शियस होना चाहिए कि यार हमको ये चीज करना है, हमको वो चीज करना है, हमको आज ये सीखना है, हमको आज वो सीखना है, हमको ये डाउट क्लियर करना है, समझ आ रहा बात, हम लोगों को इतना पढ़ना है उतना पढ़ना है, बिल्कुल डेडिकेटेड होना चाहिए आप सभी को, जो भी लेट करते हैं, है ना, उनकी बात बता रहा हूँ। तो इतना डेडिकेशन होना चाहिए, ऐसे नहीं कि आराम से उठ रहे हैं, आराम से सो रहे हैं, आराम से क्लास अटेंड कर रहे हैं, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, क्या रिजल्ट आएगा यार आप में से किसी जो भी लेट करते हैं, मैं देखता हूँ बहुत लेट करते हैं, मेरी क्लास हो चाहे किसी की भी क्लास हो, मतलब क्या रिजल्ट लोगे आप, क्या रिज़ल्ट लोगे आप ऐसे में? बिल्कुल आके बैठना है भाई आपको, है ना? जितने जो भी सेलेक्ट होते हैं ना, हम लोग जानते हैं, जितने सेलेक्ट होते हैं ना, ठीक है, वो लोग बेटा टाइम से पहले आके बैठते थे क्लास में, जितने लोग सेलेक्ट होते थे। और जिनका सिलेक्शन नहीं होता था ना, वो हमेशा लेट आते थे, मैं जानता हूँ, ठीक है, हमको मालूम है लेकिन क्या होता है। मैं हम मैं तो बोल देता हूँ सीधा मुँह पे, है ना, मैं तो सीधा बोल देता हूँ भैया सेलेक्ट होने वाले लोग टाइम से पहले आके बैठे रहते हैं कि भैया हमको आज कुछ सीखना है, हमको आज मेहनत करना है, हमको आज पढ़ना है, है ना, वो ललक होती है, है ना। वो तो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, बिल्कुल टाइम से पहले आके एकदम, कभी कभार लेट हो गए तो हो गए, ह्यूमन नेचर है, सबके साथ कुछ ना कुछ होता है लाइफ में, ठीक है, कभी लेट हो गए तो हो गए, लेकिन बिल्कुल टाइम से पहले आके एकदम टाइम पे ऑन टाइम होना चाहिए। टीचर लेट भी आ रहा है कोई दिक्कत नहीं, हम खुद से पढ़ रहे हैं, टाइम पे हो गया क्लास स्टार्ट, नहीं हुआ तो खुद से अपना सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, लेकिन कोई चीज छोड़ना भी नहीं। तो ये होना चाहिए आप लोगों में, बिल्कुल स्पिरिट अंदर होना चाहिए, एकदम आग लगनी चाहिए कि यार एकदम, मतलब मैं तो ये आश्चर्य में रहता हूँ कि कई बार जैसे बच्चे बोलते हैं कि सर आज नींद नहीं खुल पाया सुबह, मैं बोला आप सोते कैसे हो? कई बार बच्चे बोलते हैं सर नींद नहीं खुल पाया, तो मेरे अंदर ना अजीब सा एक चिढ़ मचता है कि यार तुमको नींद इतनी आती कैसे है, क्या तुम्हारा सिलेक्शन हो गया है, क्या तुम वो अचीव कर लिए हो जो तुम चाहते हो, क्या तुमको सब कुछ आ जा रहा है, क्या तुम उतने कैपेबल हो गए हो, क्या तुमने सब चीज पा लिया है, तो तुमको नींद क्यों आ रही है इतनी, आ कैसे सकती है? अगर आ रहा है तो मतलब आप कुछ चाहते ही नहीं हो जीवन में, कुछ चाहते ही नहीं हो आप अचीव करना, तभी आपको इतनी नींद आ रही है, वरना अलार्म की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए, अलार्म से पहले आपका नींद खुलना चाहिए। मुझे क्लास जब लेना रहता है, मुझे मालूम है कल मेरी क्लास है, कल मेरी क्लास है, मतलब अगर मुझे मालूम रहेगा कल सुबह मेरी क्लास है, तो मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ, मुझे अलार्म की जरूरत नहीं पड़ती है। मैं बिल्कुल साढ़े छह पौने सात तक उठ ही जाता हूँ। मैं ऐसा है नहीं है पांच मिनट पहले उठे और क्लास चालू कर दी, मैं बिल्कुल एक घंटा पहले उठता ही हूँ, मेरी आदत है। रात को दो बजे भी सोऊंगा, अगर मैं नहीं भी सोऊंगा तो भी मैं सुबह उठ के आपकी क्लास लूंगा। बहुत इमरजेंसी हुआ तो मैं आपको उठ के मैसेज करूंगा कि मैं थोड़ा सा लेट हो जाऊंगा, पंद्रह मिनट आधा घंटा, तो भी मैं उठ के मैसेज करूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि भैया आप लोग मेरा वेट कर रहे हो। तो अगर हम कर रहे हैं मुझे, तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते? हमको क्या अचीव करना है? हमको कुछ अचीव नहीं करना है, हमको अचीव करवाना है ना, तो हम काहे को इतना पढ़ रहे हैं? और आपको तो अचीव करना है भाई, आपको तो बिल्कुल अलार्म की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, इतना स्पिरिट होना चाहिए अंदर, इतनी आग लगी होनी चाहिए। साला सुबह उठना है, पहले बायो एनसीईआरटी रिवाइज करना है, फिर क्लास अटेंड करना है, आराम से सो रहे हैं भाई। क्यों ऐसा क्यों?
लेट से सोए रात को सर दो बज गया, सर बारह बजे सोए हैं, सर तीन बजे सोए हैं, भाई आपकी गलती है। कितने बजे भी सो रहे हो, आपकी प्रॉब्लम है। आपको कितने बजे भी सो, आपको बिल्कुल टाइम पे उठना है। उठना ही पड़ेगा, मजबूरी में उठना पड़ेगा। चाहे आधी नींद हो, चाहे पूरी नींद हो, चाहे ना हो। आपको मालूम होना चाहिए कि आज हम कुछ अचीव कर सकते हैं इस क्लास में। हो सकता है हमको सब आता हो सकता है आपको सब आता हो, बट फिर भी हो सकता है आप कुछ ऐसी चीज़ सीख लो जिससे कि आपका एक क्वेश्चन बने और एक क्वेश्चन से ही सारा खेल होता है। कई बार एक क्वेश्चन का ही सारा खेल होता है। तो ध्यान रखना बेटा, आप में ना सुबह हर दिन कुछ सीखने के लिए आप लोगों में बिल्कुल एकदम आग लगी हुई नहीं चाहिए। समझ आ रहा है? अलार्म से उठने की आदत है तो बेटा थोड़ा मुश्किल है कुछ पाना, ठीक है? भले कई लोगों को बुरा लगेगा, बट ये बुरी ही चीज़ें जो मैं बोल रहा हूँ ना, आगे चल के आप लोगों के काम आएगी। <clears throat> चलिए, तो इन्फेक्शियस और नॉन इन्फेक्शियस डिसीज है ना? तो इन्फेक्शियस डिसीज क्या होता है बेटा? कि भाई किसी पैथोजन के थ्रू, बाय किसी पैथोजन के थ्रू, बाय पैथोजन, ठीक है? ये पैथोजन कुछ भी हो सकता है, ये पैथोजन कुछ भी हो सकता है, लाइक लाइक बैक्टीरिया है ना, वायरस, प्रोटोजोआ, फंगाई है ना, और हेलमिन्थ्स।
बैक्टीरिया।
हेलमिन्थ्स में क्या क्या आएँगे? प्लेटी हेलमिन्थ्स एंड निमेटी हेलमिन्थ्स है ना, एश हेलमिन्थस या फिर निमेटी हेलमिन्थस, प्लेटी हेलमिन्थस।
Helminth.
तो ये ये क्या चीज़ है बेटा? प्रोटोजोआ हो गया, वायरस, बैक्टीरिया, कोई भी पैथोजेंस के थ्रू अगर कोई डिसीज हो रहा है तो वो क्या होता है? वो इन्फेक्शियस डिसीज हो गया, ठीक है। Then non infectious disease में क्या होगा कि नॉन इन्फेक्शियस डिसीज में क्या होगा जिसमें कोई पैथोजन के थ्रू नहीं होगा, लाइक कैंसर, ठीक है, कैंसर एक नॉन इन्फेक्शियस डिसीज है। Blood pressure that is hypertension, blood pressure का जो भी हो, चाहे ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो रहा है या फिर ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो रहा है, that is hypertension या हाइपोटेंशन। डायबिटीज, एलर्जी, एलर्जी होता है ना आप लोगों को, होता है या नहीं होता? एलर्जी होता है कि, किसी
Yes sir.
Yes, sir.
किसी किसी से एलर्जी होता है?
Yes sir होता है।
किसी से मतलब फिर बोलते हैं ना मेरे को तू मेरे सामने मत आएगा, तेरे से एलर्जी है मेरे को, क्या वैसे बोलते हैं ना आप लोग? तो वो तो वो तो साइकोलॉजिकल एलर्जी है। एक्चुअल एलर्जी जो रहता है वो किसी फॉरेन पार्टिकल जो रहता है उसके थ्रू होता है, चाहे वो केमिकल हो सकता है या फिजिकल पार्टिकल हो सकता है, लाइक डस्ट वस्ट हो सकता है, या कोई केमिकल हो सकता है स्किन पे गिर गया है कोई केमिकल, जैसे हम इनहेल कर रहे हैं, है ना, तो किसी से भी एलर्जी हो सकता है। समझ आ रहा
Yes sir.
है ना? तो ये कुछ एग्जाम्पल है, और भी बहुत सारे होते हैं, है ना। ये मेजर है थायराइड, हार्मोनल डिसऑर्डर, ठीक है, हार्मोनल डिसऑर्डर लाइक डायबिटीज़ जो है डिसऑर्डर तो ऐसा बहुत सारे जो भी नॉन पैथोजेनिक हैं, उससे जो डिसीज हो रही है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? नॉन इन्फेक्शियस डिसीज बोलते हैं। ठीक है, इतना क्लियर है?
Yes
sir
sir
congenital
infectious में जेनेटिक भी आ सकता है।
डायबिटीज कॉन्जेनाइटल में नहीं आएगा।
डायबिटीज़ कंजेनाइटल में भी आता है बेटा। डायबिटीज़ के दो टाइप होते हैं ना, टाइप वन, टाइप टू, ठीक है? तो ये हार्मोनल वाला है, जिसमें सॉरी जिसमें आपका ये रिसेप्टार रिसेप्टार जो रहता है, ये वाला है, और एक होता है आपका कंजेनाइटल डायबिटीज़, ठीक है? कंजेनाइटल डायबिटीज़ भी होता है जो जेनेटिक होता है। तो मेनली कंजेनाइटल क्या होता है भैया? जो बाय बर्थ होगा, जेनेटिक होगा, है ना? जेनेटिक डिसऑर्डर्स जो भी सिकल सेल पूछेगा क्या है भैया, इन्फेक्शियस है नॉन इन्फेक्शियस है,
कुछ नहीं है मतलब
सर जेनेटिक
वो कंजेनाइटल है, ठीक है, कंजेनाइटल है।
कॉन्जेनाइटल है।
समझ आ रहा बात कि नहीं?
यस सर
किसी के, है ना, किसी के दिल में छेद है, किसी के दिल में छेद है वो,
कंजेनाइटल है।
सर हमारा तो अठारह साल में हुआ है दिल में छेद, तो कंजेनाइटल तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, वो ये जो रहेगा बाय बर्थ होता है तो वो कंजेनाइटल है। तो और भी बहुत सारा जो है बेटा, डाउन सिंड्रोम, ये सिंड्रोम, वो सिंड्रोम, जो भी genetic phenylketonuria, alkaptonuria, thalassaemia, haemophilia, ये सब क्या है, जो भी जेनेटिक डिसऑर्डर हम पढ़े ना जेनेटिक्स में, ठीक है, वो सब क्या हो जाता है, कंजेनाइटल होता रहता है, that is by birth रहता है। क्लियर है इतना? बेसिक क्लियर है इतना, है ना?
यस
इन्फेक्शियस क्या है, नॉन इन्फेक्शियस क्या है। चलिए अब कुछ वर्ड्स हम लोग समझेंगे। हटा दूँ ये?
सर जो दिल में छेद होते हैं वो बाय बर्थ होते हैं?
हाँ,
सर जो किसी किसी के में अच्छा।
बाय बर्थ होता है ना बेटा, बाय बर्थ होता है बेटा, क्योंकि वो सेप्टा बंद नहीं होता ना, अपन लोग देखें ना, फोसा ओवेलिस बंद नहीं होता है, फोसा ओवेलिस ओपन रहेगा, है ना।
यस सर जैसे लाइफ के बाद
सर डायबिटीज तो बाय बर्थ नहीं होता।
डायबिटीज, डायबिटीज भी बाय बर्थ होता है बेटा, जेनेटिक होता है, जेनेटिक भी होता है डायबिटीज, है ना। कंजेनाइटल डायबिटीज बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं, कंजेनाइटल डायबिटीज, जिसमें छोटे बच्चों को इंसुलिन लगता है, एकदम छोटे बच्चों को इंसुलिन लगता है। चलिए then ये एक वर्ड है जो पूरे कोरोना काल में सबकी जुबान पर था, रिक्शे वाले भी बोलते थे इम्यूनिटी है हमारी, ठीक है, जो पढ़े लिखे नहीं है, है ना, वो भी जानते हैं इम्यूनिटी का मतलब। अब मैं आप लोगों से पूछूँगा तो आप लोगों को बताना पड़ेगा। बताओ भाई Namira, what is immunity?
अरे बेटा, बाहर रिक्शे वाले से पूछोगे, ऑटो वाले लोग से भी तो बता देंगे इम्यूनिटी क्या होती है। आप लोग नहीं बताओगे तो फिर गड़बड़ है।
रोग प्रतिरोधक क्षमता, कोरोना से लड़ने की शक्ति।
what is immunity? हाँ,
रोग प्रतिरोधक
रोग प्रतिरोधक
resistance against, resistance of body,
infection.
Pathogen disease.
हाँ, Resistance of body against any disease और पैथोजन। ठीक है, कोई भी पैथोजन है या किसी डिसीज के अगेंस्ट।
सर आप कॉन्जेनाइटल डायबिटीज दूसरे को बोल रहे हैं क्या, टाइप वन वाला?
टाइप वन होता है बेटा, वो टाइप वन कंजेनाइटल डायबिटीज भी होता है। ठीक है, टाइप वन,
टाइप वन कभी ऐसा और कॉन्जेनाइटल ना हो किसी और का?
टाइप वन जनरली जेनेटिक ही होता है बेटा, टाइप वन जनरली जेनेटिक ही होता है, लेकिन किसी किसी में किसी प्रॉब्लम के कारण इंसुलिन नहीं बनता है, है ना। किसी किसी में किसी प्रॉब्लम के कारण इंसुलिन कभी-कभी नहीं बनता है पेनक्रियास से, वो बहुत कम होता है, लेकिन जनरली वो कंजेनाइटली होता है। चलिए, तो इम्यूनिटी क्या होता है?
और सर टाइप
हाँ, अच्छा,
सर टाइप टू मतलब जिसमें जिसमें रिसेप्टर्स नहीं होते बस।
हाँ, जिसमें रिसेप्टार्स काम नहीं करते, रिसेप्टार तो होते हैं बट रिस्पॉन्स नहीं करते हैं।
बट
हाँ, जैसे कि भाई आप, आप प्रिंसिपल ऑफिस में जाते हो, कई बार जो प्रिंसिपल, अ, सर के जो केबिन के बाहर जो प्यून रहता है, ठीक है, वो आपको पसंद नहीं करता, तो आप बोलोगे भैया सर से मिलना है, तो वो अपना बाद में देखते हैं, ठीक है, तो वो रेस्पॉन्स ही नहीं दे रहा है। तो वैसे ही है ये शुगर मॉलिक्यूल आता है कि भैया मुझे सेल के अंदर जाना है, समझ आ रहा बात। इंसुलिन जो रहता है वो आके बोलता है भैया दरवाजा खोलो, इसको जाने दो। फिर इंसुलिन जिसको बोलता है that is receptor को, ठीक है, वो रिसेप्टार इंसुलिन का बात ही नहीं मानता, क्यों, वो रेस्पॉन्स नहीं देता है। ये टाइप वन में होता है। चलो, तो ये इम्यूनिटी समझ आ गया आप लोगों को। Then उसके बाद एक एक दो वर्ड है जिसको हम लोग देखेंगे। What is antigen, ये मैंने आप लोगों को जब ब्लड बताया था तो बताया था antigen antibody, antigen antibody. What is antigen?
Antigen sugar molecules होते हैं।
हैं?
Protein on surface of RBC.
Proteins होते हैं बेटा, कोई भी एंटीजन जो रहता है वो प्रोटीन मॉलिक्यूल होता है। It is a protein molecule, protein molecule जो कि एंटीबॉडी बनाने में हेल्प करता है, मतलब जिसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनता है, ठीक है। तो फिर एंटीबॉडी क्या है? ये एक प्रकार का ग्लाइकोप्रोटीन है, इसमें भी प्रोटीन होता है बट ग्लाइकोप्रोटीन है, और जो किसके अगेंस्ट बनता है तो एंटीजन के अगेंस्ट बनता है। एंटीबॉडी किसके रेस्पॉन्स में बनता है तो एंटीजन के रेस्पॉन्स में बनता है, ठीक है। और एंटीजन क्या होता है? एंटीजन वो होता है जो एंटीबॉडी बनाने में हेल्प करता है, समझ आ रहा बात, ठीक है, जिसके कारण एंटीबॉडी बनता है।
सर वो उसको हेल्प करता है और वो उसी के अगेंस्ट बनता है।
हाँ, वो सब अलग-अलग के लिए है, ये समझाने के लिए बता रहा हूँ। एंटीजन को एग्लूटिनोजन भी बोलते हैं, ग्लूटिनोजन भी बोलते हैं और एंटीबॉडी को एग्लूटिनिन, ठीक है? एंटीजन को एग्लूटिनोजन बोलते हैं और एंटीबॉडी को एग्लूटिनिन, ठीक है? क्लियर है?
यस सर सर ये दोनों हमारे बॉडी में एंटीजन तो पहले से ही प्रेजेंट है ना?
एंटीबॉडी बनता है बेटा हमारी बॉडी में, है ना? जैसे मैं जो वैक्सीन लगाया हूँ वो क्यों है? ताकि मेरी बॉडी एंटीबॉडी बनाए। भाई जैसे कि आपको सर्दी हो गया तो एक चीज ध्यान <laughs> अगर आप लोगों को याद होगा कि अगर आपको जैसे वायरल फीवर होता है, सर्दी होता है, वायरल जो फ्लू होता है, सर्दी होता है, तो कभी कभी चलता है ना बेटा कि एक सीजन में पूरा वायरल फ्लू फैलता है, सबको सर्दी होता है, फिर आपके कांटेक्ट में जो आता है उसको भी हो जाता है, घर में तीन चार पांच लोगों को सर्दी हो जाता है, ऐसा इन जनरल होता ही है, ठीक है।
ये
तो ये क्या है, वायरल है, इन्फेक्शन है ये जो स्प्रेड हो रहा है। तो <clears throat> आप जैसे कि किसी को हो गया वायरल फ्लू हो गया, सर्दी हो गया, पांच दिन सात दिन दस दिन में वो ठीक हो गया, सर्दी फीवर जो भी ठीक हो गया। उसके बाद अगर आप किसी वैसे ही वायरल फ्लू वाले के कांटेक्ट में आएंगे तो बहुत जल्दी हफ्ते भर के अंदर आपको वापस सर्दी नहीं होगी। अगर आप ध्यान दिए होगे वापस सर्दी नहीं होगी आपको, ठीक है। वो चौदह से इक्कीस दिन बाद वापस होने का चांस रहेगा। इसका क्या मतलब हुआ कि चौदह से इक्कीस दिन तक आपकी बॉडी में वो एंटीबॉडी है उस वायरस के अगेंस्ट, जो कि एक महीने बाद फिर से खत्म होगी, तो एक महीने बाद आप फिर से वापस इन्फेक्ट हो सकते हो। ये इसका मतलब है। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी में कुछ तो बना है जो कि वापस वही डिसीज के होने से आपको बचाता है, that is antibodies.
आएगा।
समझ आ रहा बात? ठीक है।
Yes sir.
तो ये और इन दोनों के इन दोनों का जो रिएक्शन होता है उसको बोलते हैं एंटीजन Antibody reaction.
Antibody.
तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन को क्या बोलते हैं? एग्लूटिनेशन। ये कुछ कुछ वर्ड्स हैं, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बहुत बार यूज करेंगे इसलिए मैं अभी बता दे रहा हूं, ताकि बाद में ऐसे नहीं, ये क्या है सर, एग्लूटिनिन क्या है, एग्लूटिनोजन क्या है, एग्लूटिनेशन क्या है, ये सब करके ना नहीं बताना, ठीक है।
Yes sir.
हो गया।
जी सर।
तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन को क्या बोलते हैं बेटा हम लोग? एग्लूटिनेशन, ठीक है।
Yes sir.
Then उसके बाद देखते हैं anti serum. What is anti serum? Anti serum क्या होता है?
सीरम के अगेंस्ट।
एंटी सीरम क्या होता है?
सर सीरम के अगेंस्ट।
एंटी सीरम क्या होता है? देखो सीरम आप लोगों को मालूम है क्या होता है? ब्लड क्लॉट होने के बाद जो हल्का सा जो लाइट येलोइश जो फ्लूइड निकलता है किसी घाव से, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सीरम बोलते हैं। तो सीरम क्या होता है? RBC minus clotting proteins. Serum क्या होता है?
हाँ।
RBC minus sorry blood minus RBC and clotting, blood minus blood corpuscle and clotting proteins.
Clotting protein.
भाई ब्लड में से आप ब्लड कॉर्पसल हटा दो, आरबीसी डब्ल्यूबीसी हटा दो, that is plasma बचा। प्लाज्मा में से भी आप क्लॉटिंग प्रोटीन्स को हटा दो तो जो येलोइश पिगमेंटेड जो फ्लूइड होता है, ठीक है, वो सीरम कहलाता है। उसकी खासियत क्या होती है?
एंटीबॉडी कैरी।
एंटीबॉडी होती है।
एंटीबॉडीज होते हैं। भाई घाव से निकलता है ना येलोइश फ्लूइड दम, ठीक है, थिन, तो एंटीबॉडीज होता है। तो एंटी सीरम क्या होता है कि किसी भी पैथोजन के अगेंस्ट बना हुआ एंटीबॉडी, ठीक है, वाला सीरम, किसी भी पैथोजन के अगेंस्ट बना हुआ एंटीबॉडी वाला सीरम को हम लोग क्या बोलते हैं? एंटी सीरम। मतलब serum of any animal, serum of any animal या ह्यूमन जिसमें एंटीबॉडीज होते हैं फॉर स्पेसिफिक पैथोजन।
बहुत।
समझ आ रहा बात? वर्ड अटक रहा है? नहीं अटक रहा बेटा?
नहीं सर।
ठीक है, तो इसमें क्या होता है बेटा? Antibody for serum of any animal और ह्यूमन, जिसमें क्या होगा? Which has antibody for specific pathogen. ठीक है, मैं जब भी लिखूँगा एंटीजन को ए जी लिखूँगा, एंटीबॉडी को ए बी लिखूँगा यहाँ पर, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आप। Then एक और वर्ड है टॉक्सॉइड। टॉक्सॉइड ध्यान से समझेंगे, व्हाट इज टॉक्सॉइड। क्या होता है टॉक्सॉइड?
टॉक्सिक, टॉक्सिक है।
टॉक्सॉइड क्या होता है बेटा? जैसे फॉर एग्जांपल टिटेनस का इंजेक्शन लगाते हो आप लोग, TT,
Yes sir.
Yes sir.
Tetanus का इंजेक्शन लगाते हो, T T T T. What is T and what is T? T for tetanus
ठीक है।
T for toxoid. तो क्या होता है उसमें, क्या होता है उसमें टीटी में? हम टीटी जो रहता है किस चीज के लिए लेते हैं भाई, कि भाई हमको दो तरीके से होता है, एक तो हमको इन्फेक्शन ना हो इसलिए लेते हैं, और एक चोट लग गया इन्फेक्शन के बाद लेते हैं। तो इन्फेक्शन ना हो इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, बैक्टीरिया का जो वो टॉक्सिन, ठीक है, ठीक है, बैक्टीरियल एंडोटॉक्सिन is detoxified, ठीक है, and used for production of antibody, ठीक है। मतलब हम लोग क्या करते हैं, जो भी बैक्टीरिया है लाइक टिटेनस, तो जो टिटेनस बैक्टीरिया है उसका जो एंडोटॉक्सिन होता है, उस एंडोटॉक्सिन प्रोटीन मॉलिक्यूल है वो एंडोटॉक्सिन को हम क्या करते हैं बेटा, क्या करते हैं फैक्ट्रियों में डिटॉक्सिफाई करते हैं, उसको इनएक्टिव करते हैं, और फिर इस डिटॉक्सिफाइड जो प्रोटीन मॉलिक्यूल है बैक्टीरिया का, that is toxin का ही एक इनएक्टिव फॉर्म, उसको बॉडी में डाल देते हैं, जिससे क्या होता है हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाती है।
सर
तो ये एक प्रकार, हाँ मान के चलते बेटा, वैसे ही है ये इम्यूनाइजेशन का ही है, वैक्सीनेशन का एक टाइप है ये, ठीक है, है ना, क्लियर है इतना?
yes
सर तो ये चोट लगने से पहले लगाएँगे?
yes sir.
चोट लगने से पहले लगाते हैं। कई बार सर्जरी वर्जरी होती है ना बेटा, सर्जरी होती है तो टीटी लगाते हैं, है ना, कोई सर्जिकल प्रोसेस है, कुछ भी सर्जिकल प्रोसेस जिसमें कि कोई औजार का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें ब्लड आएगा जो बॉडी के ऑर्गन्स के अंदर जाएगा या टिश्यू को पियर्स करेगा, ब्लड वेसल में जाएगा या ब्लड उसके कांटेक्ट में आएगा, तो उस समय हम लोग टीटी लगाते हैं ज्यादातर, ठीक है, क्लियर है, ताकि भाई टिटेनस का इन्फेक्शन ना हो, बहुत खतरनाक होता है।
यस सर, आप बताए थे।
बताया था?
यस सर, मौत भी हो सकती है अगर एक बार हो गया तो।
हाँ हाँ एकदम एकदम। चलो फिर उसके बाद देखते हैं बेटा इम्यूनिटी। हटा दूं मैं इसको?
Yes sir.
ये ये थोड़ा सा ना इसको लिख लिया रहो या फिर आप लोग इसको अच्छे से समझ लिया रहो, क्योंकि आगे बहुत जगह ये यूज होगा, ठीक है। चलिए
यस सर।
अब देखते हैं बेटा इम्यूनिटी कितने टाइप का होता है। मैं बहुत स्लो पढ़ा रहा हूं अभी ताकि आप लोग थोड़ा सा समझते हुए चलो। एक बार थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लिया, उसके बाद फिर सारी चीजें ना बहुत तेजी से हो जाती हैं। तो इम्यूनिटी कितने टाइप का होता है? तो भाई हमारी बॉडी में दो टाइप का होता है। एक होता है इन्नेट इम्यूनिटी और उसको क्या बोलते हैं, बाय बर्थ इम्यूनिटी, और क्या बोलेंगे उसको,
नेचुरल।
तो बाकी सब क्या आर्टिफिशियल है बेटा? एक्वायर्ड इम्यूनिटी।
एक होता है एक्वायर्ड इम्यूनिटी
आर्टिफिशियल
ठीक है? तो innate immunity by birth by birth को हम लोग और क्या बोलते हैं?
हाँ।
अरे भाई, अभी तो बताया था ना, कोई भी चीज़ बाय बर्थ है कॉन्जेनाइटल
Congenital.
ठीक है? और अपन क्या बोल सकते हैं इसको? नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी तो इतना सारा नाम हो गया सर। आसान है। इन्नेट और बाय बर्थ बाय बर्थ को ही हम कंजेनाइटल बोलते हैं और ये नॉन स्पेसिफिक होता है। और ये नॉन स्पेसिफिक होता है। क्यों नॉन स्पेसिफिक होता है? आगे चल के देखेंगे, है ना? क्योंकि ये इन जनरल सब, सभी बीमारियों से शुरुआती दौर में हमको बचाता है, इनिशियल स्टेजेस में हमको बचाता है। तो ये किसी एक स्पेसिफिक बीमारी के लिए नहीं बना है कि भाई बैक्टीरिया को नहीं आने देना है या इस वायरस को नहीं आने देना है, ऐसा नहीं है। वो नेचर में जो भी पैथोजन है हमारी बॉडी में जब वो एंटर करने की कोशिश करेगा तो उसी समय उसको रोकेगा, चाहे वो किसी भी टाइप का पैथोजेनिक डिसीज वाला पैथोजन हो। समझ आ रहा बात? Then उसके बाद acquired immunity acquired immunity by birth नहीं है, इनेट नहीं है, कंजेनिटल नहीं है, तो ये क्या हो सकता है भैया?
नॉन कंजेनाइटल
ये ये स्पेसिफिक होगा, ठीक है, ये स्पेसिफिक होगा। Acquired immunity is specific immunity. For example, जैसे कि भैया अब मैंने किसी ने या मैंने या किसी ने भी कोरोना का वैक्सीन लगाया तो उसकी बॉडी में जो इम्यूनिटी डेवलप होगी, बोलते हैं ना कि यार वैक्सीन आ जाए इससे इम्यूनिटी आ जाएगी कोरोना की, तो कोरोना का जो वैक्सीन लगाने के बाद जो भी इम्यूनिटी आएगी वो इम्यूनिटी कौन सी होगी? क्या वो पहले से था, बाय बर्थ था?
नहीं।
नहीं था, उसको हम लोगों ने एक्वायर किया।
No sir.
एक्वायर मतलब एडेप्ट किया, अपनाया
सर उसको आर्टिफिशियल बोल सकते हैं ना?
है। अभी वो आगे आएगा बेटा, उसको आर्टिफिशियल और नेचुरल बोलते हैं कि नहीं, है ना?
उसको
उसको आर्टिफिशियल और नेचुरल बोलते हैं कि नहीं, अभी आगे आएगा इसके अंदर, ठीक है।
yes
अभी जो मैं बता रहा हूँ उस पर अपने को देखो कि उसको क्या बोलेंगे बेटा, एक्वायर्ड इम्यूनिटी। अभी हम लोग हेडिंग पढ़ रहे हैं, उसके अंदर सब हेडिंग आएँगे, फिर आएगा समझ, ठीक है। तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी, स्पेसिफिक इम्यूनिटी, और हम लोग क्या किए, अडेप्ट किए वो इम्यूनिटी को, it is adaptive immunity. समझ आ रहा है इतना? ये वाला पार्ट को मैं थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ, है ना, ध्यान से समझते जाना, बहुत कंफ्यूजन होता है नहीं तो कई लोगों को।
जी सर।
क्लियर है यहाँ तक?
Yes sir.
yes sir.
Yes sir.
ये श्रेया कैसे आपका वेटिंग रूम में दिखा रहा है, आप ज्वाइन कर चुके हो फिर भी?
सर मैं ना दूसरे फोन से भी ज्वाइन की, सुनाई नहीं दे।
अच्छा अच्छा अच्छा, अच्छा चार पाँच फ़ोन रखे हो मतलब एक में अगर दिक्कत हो तो दूसरे सब में ज्वाइन करके रख लेते हैं।
सर लैपटॉप है ना सामने और दूसरा फोन।
हाँ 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 हाँ। फ़ोन में ज़्यादा क्लियर दिखता होगा, लैपटॉप में क्लियर नहीं दिखता होगा, थोड़ा पिक्सल फटता है उसमें, है ना? सही बोल रहे हो ना कि नहीं?
हम्म, ठीक ठीक है सिर्फ दोनों में ठीक है। जब नेटवर्क इश्यू रहता है ना तो फोन में ज्यादा अच्छा दिखता है।
मे, मेरे बेटे की क्लास चलती है जब, तो लैपटॉप भी चालू रहता है, मोबाइल भी चालू रहता है, लेकिन क्लियर मोबाइल में दिखता है। ऐसा इसीलिए कि सामने वाली मैडम जो रहते हैं वो मोबाइल का ही नेटवर्क यूज़ करते हैं वो लोग, तो उनका नेटवर्क अच्छा नहीं है। चलो क्लियर हुआ ये दो पार्ट, आगे बढ़े। ये समझ आ गया जो हमको बचपन से मिला है जो भी इम्यूनिटी, हम आगे देखेंगे क्या क्या होता है उसका पार्ट, है ना।
Yes sir. Yes sir.
और ये हमको ऐसा नहीं है कि बड़े होने के बाद मिलेगा, ये भी बचपन से अडेप्ट हो सकता है। जो टीका लगाते हो आप लोग बचपन में, है ना, डीपीटी वीपीटी, है ना, बीसीजी, ये सबको जो भी टीका लगता है, ये भी एक्वायर्ड इम्यूनिटी अडेप्ट करने का एक प्रोसेस होता है, ठीक है, जिसको हम देखते हैं आगे। क्लियर है? अब एक्वायर्ड इम्यूनिटी जो रहता है उसके कुछ टाइप होते हैं। क्या? एक होता है एक्टिव और एक होता है पैसिव। ये जो मैं बता रहा हूँ बेटा, यहाँ से बहुत क्वेश्चन आते हैं, है ना। जो मैं चीज समझा रहा हूँ उसको ध्यान से समझते जाना। मैं इसीलिए एकदम स्लो जा रहा हूँ क्योंकि ये बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं। जैसे कि आप लोग बार बार मेरे से बीच में पूछ रहे हैं ना कि सर इसमें क्या होगा उसमें क्या होगा, मैं इसीलिए उसको इतना स्लो पढ़ा रहा हूँ। और यहाँ से एक आध क्वेश्चन आते ही हैं जो मैं बोर्ड में लिखूँगा, जो समझा रहा हूँ अभी इम्यूनिटी के लिए, उससे एक आध बेसिक क्वेश्चन आता ही है हर साल, ठीक है। तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी के दो टाइप है, एक एक्टिव और एक पैसिव। अब एक्टिव का मतलब क्या होता है और पैसिव का मतलब क्या होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। नहीं मालूम है क्या? मतलब भाई Ashleen, what is the active? मैं सिर्फ एक्टिव और पैसिव की बात करूँगा। एक्टिव का मतलब क्या होता है और पैसिव का मतलब क्या होता है, दोनों को रिलेट करके कैसे समझाओगे आप?
सब पैसिव में रेडीमेड जो एंटीबॉडीज उसे डाला जाता
वो नहीं बेटा, वो एंटीबॉडी से मत समझाओ मेरे को। इन जनरल आप भूल जाओ कि मैं क्या समझा रहा हूँ, इम्यूनिटी की पार्ट समझा ही नहीं रहा हूँ। इन जनरल एक्टिव और पैसिव का मतलब आप कैसे समझाओगे? किसी भी चीज में अप्लाई कर सकते हो ना एक्टिव और पैसिव।
है। एक्टिव मतलब हमारा हमारा बॉडी उसे अडेप्ट करके मतलब हमारा बॉडी उसके अगेंस्ट वर्क करता है और पैसिव में मतलब हमें उसके अगेंस्ट वर्क करना नहीं पड़ता हमारे इम्यून सिस्टम को वो अपने आप आकर एक्ट कर लेता है।
बताओ भाई भूपेन, बहुत दिन बाद दिख रहे हो भूपेन, एब्सेंट थे क्या इतने दिन? क्यों भूपेन नहीं आ रहे थे क्या? आवाज नहीं आ रही। हाँ बताओ भाई नासिर, एक्टिव और पैसिव से क्या तात्पर्य है?
होती है।
तो नहीं बता रहे हैं। याशिका,
सर पैसिव यानी जो प्रिपेयर्ड फॉर्म में दिया जाता है उसको पैसिव बोलेंगे। और एक्टिव जो
पैसिव डिफ्यूजन क्या है? पैसिव डिफ्यूजन क्या हुआ?
पैसिव ट्रांसपोर्ट क्या होता है? उसमें क्या देते हैं बेटा? प्रीफॉर्म। पैसिव ट्रांसपोर्ट में क्या प्रीफॉर्म होता है? मैं पैसिव पूछ रहा हूँ, एक्टिव और पैसिव पहले ये समझो, नहीं तो क्या बाद में ना फिर यही दिक्कत। एक्टिव का मतलब होता है बेटा कि उसमें कोई चीज का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, ठीक है, एनर्जी यूज हो रहा है, कोई चीज का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। पैसिव में क्या होता है, किसी चीज का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, वो अपने आप हो रहा है। समझ आ रहा बात? ठीक है, कोई चीज जब खुद इन्वॉल्व हो रहा है तो वो एक्टिव होता है, किसी चीज वो खुद से हो रहा है तो वो पैसिव होता है, आपको मालूम है, ठीक है। एनर्जी यूटिलाइज हो रहा है, खुद हर चीज इन्वॉल्व हो रहा है, इसमें एनर्जी यूटिलाइज नहीं हो रहा है, कोई चीज इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, अपने आप हो रहा है, उसको हम पैसिव बोलते हैं। तो एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी में क्या होगा भैया कि अगर हमारी बॉडी खुद ही इन्वॉल्व हो रही है इम्यूनिटी डेवलप करने में, समझ आ रहा है, इसलिए मैं मतलब बता रहा था। एक्टिव का मतलब है कि कोई चीज खुद इन्वॉल्व हो रही है, खुद एनर्जी यूटिलाइज कर रही है और कोई चीज को खुद ही कर रही है। तो एक्टिव इम्यूनिटी क्या होगा कि ऐसी इम्यूनिटी जो हमारी बॉडी खुद ही बना रही है। पैसिव इम्यूनिटी क्या होगा फिर, जिसमें हमारी बॉडी का कोई एक्टिव इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, हमको कहीं से खुद ब खुद मिल जा रहा है, हमको खुद ब खुद खुद से मिल जा रहा है।
कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जी सर।
कोई इम्यूनिटी हमारी बॉडी पार्टिसिपेट नहीं कर रही वो इम्यूनिटी को खुद बनाने में। समझ आ रहा है? पहले इतना बताओ,
जी सर।
समझ आ रहा है भैया?
Yes sir.
हाँ Hema, Bobby,
Yes sir.
Sir.
Ayush,
Yes sir.
Yes sir.
Sir in general ऐसे बोल सकते हैं ना, एक्टिव मतलब मैं अपना काम खुद कर रही हूँ, पैसिव मतलब मैं अपना काम दूसरों से करवा रही हूँ।
हाँ हम्म ऑब्वियसली यही तो होता है। एक होता है अब पैसे की बात करें, एक होता है एक्टिव इनकम, एक होता है पैसिव इनकम। एक्टिव इनकम क्या होता है, आप काम करोगे तो आपको पैसे मिलेंगे।
हम्म।
पैसिव इनकम क्या होता है, आप काम नहीं करोगे तो भी आपको पैसे मिलेंगे।
सर मतलब बैठे बैठाए मिल जा रहा है ऐसा।
हाँ पैसे, जैसे आप में से कई लोगों ने किराए, अपना घर किराए पे चढ़ाया होगा, कई लोग किराए पे दुकान मकान दिए होंगे, दिए हैं कई लोग, है ना, मैं नहीं पूछूँगा नहीं तो सर हम तो नहीं दिए हैं, ये लोग पैसिव इनकम। तो आप लोग अगर काम नहीं कर रहे हो तो भी जो आपका घर या दुकान है आपने किराए पे दिया हुआ है, तो बेटा आप तो कुछ कर ही नहीं रहे हो ना उसमें, आपने तो दे दिया ना किराए पे, तो वहाँ से जो पैसा आ रहा है वो पैसिव इनकम होता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने आज आपको पढ़ा दिया, ठीक है, मैंने आज आपको पढ़ा दिया, अब ये चैप्टर का जो पूरा का पूरा वीडियो रिकॉर्डिंग है मैं यूट्यूब पे डाल दिया, अब उसको बहुत सारे लोग देख रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल वैसे कोई नहीं देखता, जैसे बहुत सारे लोग देख रहे हैं, ठीक है, और बहुत सारे मतलब लाखों लोग देख रहे हैं, फिर उसके मैं तो सिंपली डाल दिया था कि चलो बच्चे देखेंगे, है ना, मैं भाई मैंने जो अभी पढ़ाया मैंने तो ये इसका पे ले लिया ना, मैंने तो इसका फीस ले लिया आज जो मैंने पढ़ाया, लेकिन मैंने इस वीडियो को यूट्यूब पे डाल दिया और लाखों लोग उसको देख रहे हैं, तो यूट्यूब उस पर क्या करेगा, एड रन, एड रन करेगा, मतलब उस पर एडवर्टाइजमेंट चलाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर यूट्यूब का जो एडवर्टाइजमेंट का जो पैसा है यूट्यूब आधा रखेगा, आधा मेरे को देगा कुछ, ठीक है।
हम्म।
तो ये क्या हुआ, मैं आप तो कुछ कर नहीं रहा हूँ ना, डाल के छोड़ दिया ना यूट्यूब पे, तो वहाँ से जो मुझे पैसा आ रहा है वो क्या हो गया, वो पैसिव इनकम है। मैंने कोई मेहनत नहीं की, अब मैं उसके लिए मेहनत नहीं कर रहा हूँ, पहले किया था वाला बात है, अब मैं नहीं कर रहा हूँ तो, लेकिन अब मैं नहीं कर रहा हूँ फिर भी मेरे पास पैसे आ रहे हैं, that is passive income. समझ आ रहा बात? ठीक है,
Yes. Yes sir.
Clear हो रहा है? एक्टिव और पैसिव मतलब ऐसी इम्यूनिटी जिसमें हमारी बॉडी खुद ही पार्टिसिपेट कर रही, खुद ही मेहनत कर रही है इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए, तो वो क्या हो जाता है? Active immunity. Passive immunity क्या है? हमारी बॉडी कोई मेहनत नहीं करती, अपने आप इम्यूनिटी आ गई, अपने आप इम्यूनिटी आ गई, उसको हम पैसिव इम्यूनिटी। समझ आया बात?
Yes sir.
क्योंकि जब आप एग्जाम दोगे ना तो इस समय ऐसा क्वेश्चन आता है कई बार कि आप एक्टिव पैसिव को अगर नहीं समझे हो, हाँ, इसके अंदर का भी नहीं समझ पाओगे, तो आप एग्जाम्पल को आप प्रिडिक्ट ही नहीं कर पाओगे कि इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, कंफ्यूजन आता है। ठीक है, तो पहले यही समझना है। Then active भी दो टाइप का होता है, एक नेचुरल और एक आर्टिफिशियल। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेटा, बेसिक है बट बेसिक को समझना है। एक नेचुरल होगा और एक आर्टिफिशियल होगा।
आर्टिफिशियल.
अब देखो ये भी बहुत आसान है, ध्यान से समझना कि नेचुरल इम्यूनिटी का मतलब क्या हुआ कि किसी की बॉडी में कोरोना का वायरस घुसा, अब यही चलेगा, अब एग्जांपल ठीक है जो चल रहा है है ना पूरी दुनिया में, किसी की Body में कोरोना का वायरस घुसा,
Yes. Hmm.
फिर क्या होगा, उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी इम्यूनिटी डेवलप करेगी, एंटीबॉडीज बनाएगी, वो वायरस खत्म हो जाएगा, वो पर्सन अब ठीक हो गया। होता है ना कई लोग रिकवर कर गए, अभी जो Recover जो परसेंटेज है इंडिया का बढ़ गया है कि किसी को कोरोना हो रहा है और जल्दी रिकवर कर जा रहे हैं।
Yes.
तो रिकवर करने का मतलब क्या होता है कि भैया उसकी बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है, एंटीबॉडी डेवलप हो चुकी है, किसके against? Corona virus Pathogen के अगेंस्ट।
Corona virus against.
समझ आ रहा बात? तो ये क्या हुआ, that is clinical infection, इसको बोलते हैं क्लिनिकल इन्फेक्शन, मतलब बॉडी के अंदर कोई पैथोजन आया नेचुरली एंड बॉडी उसके अगेंस्ट नेचुरली एंटीबॉडी या इम्यूनिटी डेवलप किया। क्लियर है इतना? मैं बहुत स्लो जा रहा हूं जानबूझ के बेटा यहाँ पर, ठीक है।
जी सर।
आर्टिफिशियल क्या होगा? एक्टिव आर्टिफिशियल का मतलब क्या होगा, हमारी बॉडी इम्यूनिटी बनाएगी, जरूर बनाएगी, तभी हम एक्टिव बोलते हैं। लेकिन वो इन्फेक्शन नेचुरल तरीके से नहीं हुआ है, वो जबरदस्ती इन्फेक्शन कराया गया है।
करवाया गया है।
जैसे आपकी दुश्मनी है, ठीक है, किसी फ्रेंड से, आपको फ्लू है, सर्दी है, तो आप जबरदस्ती उसके पास जाके बैठोगे, बहुत दिन बाद तेरे से बात कर रही हूँ, कैसी है तू, अच्छी, बहुत अच्छी है तू, मेरे को सर्दी अच्छी, ऐसा करोगे तो क्या होगा, पूरा का पूरा जो वायरल फ्लू है वो आप सामने ट्रांसफर कर रहे हो। तो उसने जब नेचुरल तो नहीं लिया है ना, वैसे ही एक होता है, ये मैं एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, ऐसा ये एग्जांपल नहीं है वैसे इसका, ठीक है। तो आर्टिफिशियल में क्या होगा कि जैसे आप लोगों को वैक्सीन लगता है, जैसे आप लोगों को वैक्सीन लगता है, ठीक है, इसका जो एग्जांपल होता है that is vaccination.
बायो वेपन
अब फिर से कोरोना का एग्जांपल देंगे अपन। अब जैसे वैक्सीनेशन हो रहा है कोरोना का, तो भाई कोरोना हमको एनवायरमेंट से नेचुरली किसी से नहीं मिला है, कोरोना का वायरस हमको नेचुरली किसी से नहीं मिला है, लेकिन हम आर्टिफिशियली इंजेक्शन के थ्रू, वैक्सीन के थ्रू क्या कर रहे हैं, ये जो कोरोना वायरस है इसका जो outer coat that is protein है, है ना, प्रोटीन एज अ एंटीजन काम करता है, ठीक है। तो जो कोरोना वायरस का जो प्रोटीन है, ठीक है, जो उसका आउटर कोट का जो प्रोटीन है, वही सेम स्ट्रक्चर हम इंजेक्शन के थ्रू बॉडी में डाल रहे हैं। तो अब क्या होगा, हमारी बॉडी इस प्रोटीन के थ्रू, मतलब जो प्रोटीन है उसका जो कोट होता है वही प्रोटीन जो रहता है कोरोना वाला बॉडी में डाल रहे हैं। उससे क्या होगा, हमारी बॉडी क्या करेगी, उसको थोड़ी ना मालूम है यार कि ये जिंदा है कि नहीं है, वो तो ये देखेगा ना ये एंटीजन है कि नहीं है, ये हमारी बॉडी का एंटीजन है या फिर हमारी बॉडी का एंटीजन नहीं है, ठीक है।
हम्म।
तो जो कोरोना वायरस का जो प्रोटीन है वो एक एज अ कैसा एक्ट करेगा, एज अ एंटीजन एक्ट करेगा। तो जब भी वो हमारी बॉडी में एंटर करेगा, चाहे जिंदा हो चाहे मरा हुआ हो, ठीक है, हमारी बॉडी सिर्फ ये देखेगी ये एंटीजन है, वो भी हमारी बॉडी का नहीं है। तो फिर हमारी बॉडी क्या करेगी, उस एंटीजन के अगेंस्ट
एंटीबॉडी बनाएगी।
एंटीबॉडी बनाएगी। तो क्या ये नेचुरल तरीके से हमारी बॉडी में घुसा?
नहीं, हमने
नो सर.
नहीं घुसा, है ना। तो हम लोगों ने वैक्सीनेशन के थ्रू उसको जबरदस्ती बॉडी में डाला, और जबरदस्ती बॉडी में डाला जरूर, लेकिन उस एंटीजन के अगेंस्ट हमारी बॉडी खुद से एक्टिवली एंटीबॉडी बनाया, तो इसीलिए वो एक्टिव इम्यूनिटी हो जाता है। समझ आ रहा है?
सर तो
सकते हैं clinical infection, clinical infection of corona virus, मतलब जो बाहर एनवायरनमेंट से किसी के थ्रू आया, किसी सरफेस के थ्रू आया, और ये वैक्सीनेशन के थ्रू कोरोना वायरस डाल रहे हैं उसका प्रोटीन।
सर
हाँ हाँ बोलो।
सर जो क्लिनिकल इन्फेक्शन है उसमें भी तो हम अ, बाहर से टैबलेट्स वगैरह देते हैं तब ठीक होता है ना, तो हम बाहर से उसको वो कर रहे हैं ना, तो कुछ कुछ टैबलेट्स।
यहाँ इम्यूनिटी बन रही है बेटा, इम्यूनिटी बॉडी बना रही है, किस, है ना, किसी को ट्यूबरकुलोसिस हो गया तो उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी बनेगी, टाइफाइड का बैक्टीरिया अंदर घुसे उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी बनेगी। अच्छा, आपका ये कहना है कि सर भले बीमारी तो हो गया है लेकिन हम तो दवाई देके उसको ठीक कर रहे हैं, ये बोलना चाह रहे हो?
हाँ हाँ हाँ, हम तो दवाई दे रहे हैं बाहर से।
बेटा दवाइयां, दवाइयां सिर्फ पैथोजन को रोकता है, याद रखना, पैथोजन को खत्म पूरा हमारी बॉडी ही करती है, हमेशा याद रखना, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई बैक्टीरिया बॉडी में घुसा, कोई बैक्टीरिया बॉडी में एंटर कर गया, ठीक है?
हम्म। हम्म।
अब वो बैक्टीरिया को एंटीबॉडी, जो एंटीबायोटिक्स हम लेते हैं वो क्या करेगा, सिर्फ उसके ग्रोथ को रोकेगा, लेकिन उस पूरे बैक्टीरिया को बॉडी से खत्म करके खा जाएगा। That is phagocytosis हमारी जो इम्यूनिटी होती है वही करता है, याद रखना। मेडिसिन सिर्फ पैथोजन को या डिसीज को रोक सकता है, लेकिन हमारी बॉडी का ही रेस्पॉन्स होता है कि हम उससे कैसे लड़ सकते हैं, ठीक है। जैसे कि भाई कोरोना वायरस किसी की बॉडी में घुस गया, दवाइयां तो दे रहे हैं फिर भी लोग क्यों नहीं बच पा रहे हैं?
यस सर
दवाइयां तो बहुत सारी दे रहे हैं ना,
सर
ये लड़ नहीं पाती है। यस सर
सर जो नॉन पैथोजेनिक होते हैं उनके लिए सर जो नॉन पैथोजेनिक डिजीज होता है उनके लिए जैसे कैंसर हो गया तो उनकी जो दवाइयाँ होती है वो फिर क्या कहलाएंगे एक्टिव या पैसिव?
इम्यूनिटी उतनी अच्छी नहीं बन पाई है। हाँ हाँ, तो बेटा वो तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी में आप कैसे ले लोगे उसको, है ना? एक्वायर्ड इम्यूनिटी में हम जो पढ़ रहे हैं ये इन्फेक्शियस डिसीज का पढ़ते हैं, स्पेसिफिक, ये इन्फेक्शियस डिसीज है, वो,
सर पर कैंसर भी तो बाद में ही होता है ना?
नॉन है।
वो भी नॉन इन्फेक्शियस है, नॉन इन्फेक्शियस है बेटा, लेकिन उसके अगेंस्ट भी इम्यूनिटी डेवलप होती है सभी के बॉडी में,
Yes
सिलेबस में बहुत होता है बहुत।
सभी के, दुनिया के सभी के बॉडी में कुछ ना कुछ ट्यूमर व्यूमर सेल बनते ही हैं, कुछ ना कुछ ट्यूमर सेल बनते हैं।
सब
अभी अगर आप किस, किसी के भी बॉडी को, अपने हो चाहे किसी के भी बॉडी को चेक कराओगे, कहीं ना कहीं छोटा मोटा ट्यूमर बनता ही है, लेकिन वो ट्यूमर को हमारी इम्यूनिटी खत्म कर डालती है, ठीक है, जिसको अपन आगे देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं ये इन्फेक्शियस है बेटा, ठीक है,
जी।
ठीक है, ये सारा Infectious disease का देख रहे हैं हम, नॉन इन्फेक्शियस का नहीं।
yes sir.
आप जो पूछ रहे हो वो नॉन इन्फेक्शियस का है, ठीक है।
Yes sir yes sir.
ये क्लियर हो रहा है? Natural active acquired immunity, artificially active acquired immunity, समझ आया
yes यस सर।
है ना? एग्जाम में ऐसे ही आता है, which of the following is the example of natural active acquired immunity. तो पहले तो यही समझ नहीं आता नेचुरल एक्टिव एक्वायर्ड ये तीनों क्या है भैया, क्या चीज है, है ना? आर्टिफिशियल एक्टिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ये सब आपको समझना पड़ेगा, या स्पेसिफिक इम्यूनिटी या एडेप्टिव इम्यूनिटी, ठीक है। चलिए then उसके बाद आते हैं हम पैसिव इम्यूनिटी में।
यस।
तो पैसिव का मतलब क्या हुआ कि हमारी बॉडी इम्यूनिटी नहीं बना रही है, कोई एंटीबॉडी नहीं बना रही है, हमको, हमको बैठे बिठाए इम्यूनिटी मिल रही है, समझ आ रहा है?
हम्म।
तो ऑब्वियसली बैठे बिठाए मिल रही है तो कहीं बाहर से ही मिल रही है, हमारी बॉडी तो बना नहीं रही है, तो बाहर से ही इम्यूनिटी आ रही होगी, तो बना बनाए एंटीबॉडी हमको मिलता है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो नेचुरल तरीके से कैसे बाहर से बॉडी के अंदर आएगा और आर्टिफिशियल तरीके से कैसे बाहर से हमारी बॉडी में आएगा। तो नेचुरल तरीके से जो आता है that is transplacental, Transplacental transfer of कौन सा एंटीबॉडी जो होता है जो कि प्लासेंटा को क्रॉस कर सकता है?
IgA A.
IgA
Placenta को क्रॉस करने वाला कौन सा Antibody?
IgG.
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 IgG याद रखिएगा, ठीक है। आईजीजी जो है वो मदर से फीटस में या एम्ब्रियो में ट्रांसफर होता है, है ना। मदर से फीटस में ट्रांसफर होगा थ्रू प्लासेंटा। एक लौता ऐसा एंटीबॉडी होता है, ये मैंने आप लोगों को उस समय बताया था जब मैंने ब्लड पढ़ाया था, है ना। कौन सा डिसीज के थ्रू बताया था?
Erythroblastosis fetalis.
Talent
erythroblastosis fetalis के समय बताया था, याद है आप लोगों को कि IgG antibody जो रहता है वो क्रॉस कर सकता है प्लासेंटा को और फीटस में जा सकता है।
Yes sir.
तो ये एक्चुअल में ये इम्यूनिटी प्रोवाइड कराने के लिए होता है। तो भैया ये नेचुरल हुआ, मदर से चाइल्ड में गया नेचुरल तरीके से। अगर हम कहीं से बना बनाया एंटीबॉडी ले रहे हैं, कहीं से हम बना बनाया एंटीबॉडी ले रहे हैं, तो वो क्या हो जाएगा बेटा?
एक्वायर्ड
Artificial passive immunity.
Sir but ये एक्वायर्ड कैसे हुआ? ये तो हमको आप ये तो बाय बर्थ मिला ना जब बर्थ
एक्वायर्ड बाय बर्थ मिले ना एंटीबॉडी, तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी का मतलब क्या होता है?
ये
स्पेसिफिक इम्यूनिटी, किसी डिसीज के अगेंस्ट हमारी बॉडी में इम्यूनिटी आना। तो भैया ये कोई इन्फेक्शियस डिसीज के अगेंस्ट बॉडी को लड़ने में हेल्प करता है, ठीक है। बहुत सारे जो बैक्टीरिया होते हैं, वायरसेस होते हैं, मेनली बैक्टीरिया जो होते हैं, है ना, उससे आईजीजी लड़ने में काफी मदद करता है बच्चे को, ठीक है।
सर तो ये तो बच्चे में बाय बर्थ है ना, तो ये एक्वायर्ड के अंदर क्यों आएगा?
तो ये बाय बर्थ का मतलब होता है उसकी बॉडी में पहले से प्रेजेंट है, खुद से, उसकी बॉडी का।
हाँ।
ये उसकी बॉडी का नहीं है ना, ये तो मदर की बॉडी का है, ये उसकी बॉडी का नहीं है ना बेटा।
अच्छा।
यहाँ जो भी आप देखोगे वो सब उसी की बॉडी का है, समझ आ रहा है।
अच्छा।
यहाँ पर वो मदर की बॉडी का है, मतलब बाहर से आ रहा है, ठीक, कोई डिसीज से लड़ने के लिए, तो इसलिए ये इसका एग्जाम्पल हो गया। आर्टिफिशियल में क्या होता है,
ये हम आर्टिफिशियली ले रहे हैं किसी की
जैसे कि for example ATS, anti tetanus serum, anti tetanus serum.
serum.
अब मैंने आपको बताया था कि सीरम में क्या होता है।
सीरम में plasma minus
Antibody.
Antibody.
Immunity के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो सीरम में क्या होता है भैया, किसी भी सीरम में Antibodies होते हैं।
Antibodies.
तो अगर हम पहले से बना बुनाया एंटीबॉडी किसी भी एक स्पेसिफिक बीमारी के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल टिटेनस, तो अगर किसी को चोट लग गई, उसके बाद उसको हम लोग क्या करते हैं भैया, एंटी टिटेनस सीरम दे देते हैं। तो वो सीरम में वो टिटेनस बैक्टीरिया के अगेंस्ट क्या होता है,
एंटीबॉडी।
एंटीबॉडीज होते हैं। तो पहले से बना हुआ एंटीबॉडी किसके लिए? टिटेनस बैक्टीरिया के लिए। क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी के अगेंस्ट, जो बैक्टीरिया के अगेंस्ट क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी बैक्टीरिया जो टिटेनस कॉज करता है डिसीज, उस बैक्टीरिया के अगेंस्ट पहले से बना हुआ एंटीबॉडी को अगर हम बॉडी में इंजेक्ट करेंगे तो ये क्या हुआ? पहले से बना बुना immunity that is antibody body में इंजेक्ट किया जा रहा है, तो ये आर्टिफिशियल हो गया, बाहर से दे रहे हैं।
हम्म।
समझ आ रहा बात? बाहर से हम बना बुनाए एंटीबॉडी डाल रहे हैं तो वो आर्टिफिशियल पैसिव एक्वायर्ड इम्यूनिटी होता है। समझ आ रहा बात? ठीक है, तो इसमें क्या रहेगा भैया इस सीरम में? एंटीबॉडी फॉर टिटेनस बैक्टीरिया।
बॉडी।
दिख रहा है कि नहीं? हाँ, आखिरी नहीं दिख रहा है।
समझ आ रहा है सर।
एंटीबॉडी फॉर टिटेनस बैक्टीरिया।
बहुत क्लोस्ट्रीडियम
ठीक है, समझ आया? आर्टिफिशियल क्यों बोल रहे हैं इसको? बाहर से बना के डाल रहे हैं, सिंपल है।
Yes sir.
ठीक,
जी सर।
Yes sir.
चलिए अब अपन एक एक करके देखेंगे। अब हम अब हम इसको पूरा डिस्क्राइब करेंगे। इननेट इम्यूनिटी को पहले हटा दो।
जी सर।
समझ आ रहा है भाई? अंकिता?
Yes sir.
Yes sir.
Ruchita जाग रहे हो?
Yes sir.
Urvashi, Urvashi, ठीक है।
Yes sir.
Morina, Jagriti, Mayuresh, Vidita.
Yes sir.
Future doctor मत लिखो बेटा, अपने आप को डॉक्टर लिखो,
यस।
इतना बड़ा नाम।
जी।
है ना? Imagine yourself first, then you become the same.
As a doctor.
कुछ इंग्लिश में गड़बड़ी होगा तो समझ जाना, ठीक है।
Imagine yourself.
समझ गए।
हाँ, पहले अपने आप को वो इमेजिन करो, देन वैसा बन जाओ। इसका ये मतलब है, जिसको इंग्लिश नहीं आता, ठीक है। चलो
Yes sir.
रोज इमेजिन किया करो बेटा, रोज अपने आप को। और जब आपका सिलेक्शन हो जाए तो जो इमेजिन करते हो ना अपने आप को व्हाइट एप्रन में, है ना, वैसा फोटो मेरे को भेजना फिर।
कैसे कैसा? व्हाइट एप्रन वाला।
व्हाइट एप्रन में अपने आप को इमेजिन करो कॉलेज जाते हुए, रोज इमेजिन किया करो, ठीक है।
Yes sir.
और जब आप सच में कॉलेज जाने लगोगे व्हाइट एप्रन पहन के, तो फिर वो फोटो मुझे भेजना, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir.
ऐसा बहुत लोग करते हैं, ठीक है?
यस सर भेजेंगे सर।
जितने लोग सेलेक्ट हुए हैं, जितने लोग सेलेक्ट हुए हैं, बहुत लोग ऐसा फ़ोटो भेजे हैं, ठीक है? क्योंकि मैं हर साल बोलता हूँ। चलो, हो गया ये।
यस सर।
Then उसके बाद देखते हैं बेटा हम लोग इनेट इम्यूनिटी। इनेट इम्यूनिटी हम लोगों ने देखा क्या चीज़ है ये? बाय बर्थ इम्यूनिटी है, कंजेनाइटल इम्यूनिटी है, ठीक है? चलो, तो इसमें क्या क्या चीज़ें आती है, एकदम बहुत ही बेसिक सा बता रहा हूँ अभी मैं आप लोगों को। तो हमारे आ, हम जब पैदा हुए हैं, या अभी आप लोग जो हो, मैं हूँ या कोई भी हो, तो उनके पास ऐसी क्या क्या चीजें हैं जो कि पैथोजन को बॉडी के अंदर जा करके बीमारी फैलाने से रोकता है। तो सबसे पहले देखेंगे बेटा हम लोग फ़िज़िकल बैरियर। फ़िज़िकल बैरियर, तो फ़िज़िकल बैरियर में क्या आएगा कि हमारा स्किन, भैया स्किन से कोई भी चीज़ अंदर नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि कॉर्निफाइड होता है। कॉर्निफाइड मतलब स्किन का जो आउटर मोस्ट लेयर होता है वो डेड होता है। डेड होने से क्या होगा कि कोई भी पैथोजन ग्रो नहीं कर पाएगा। डेड सरफेस पे कोई कैसे ग्रो करेगा, ठीक है? डेड सरफेस है स्किन का तो कोई ग्रो नहीं कर पाएगा, इसके अंदर कोई जा नहीं पाएगा, तो हमको प्रोटेक्शन ऐसे ही मिल गया। अब आप लोग कई लोग बोलेंगे सर तो हम बार बार हाथ क्यों धोते हैं, सैनिटाइजर क्यों रगड़ते हैं, जब वो अंदर जा ही नहीं सकता तो रहने दो। हाँ, रहने अगर दोगे तो आप कुछ ना कुछ तो खाओगे पियोगे, मुँह में, आँख में, नाक में तो डालोगे ही सब, है ना, फिंगर्स को, हाथ को, तब तो फिर घुसेगा। तो इसीलिए हम हाथ धोते हैं। आप पहले से बता दिया, कई लोगों का सवाल आ सकता है, ठीक है। तो ये हमको डायरेक्ट पेनिट्रेशन से रोकता है स्किन। दूसरा, स्किन के बाद क्या आएगा भाई? अगर स्किन से नहीं घुस रहा है तो भाई सीधी सी बात है कहीं ना कहीं से तो बॉडी में एंटर करेगा, तो वो ओपनिंग्स के थ्रू करेगा, बॉडी के जो ओपनिंग्स होते हैं उसके थ्रू करेगा। तो बॉडी के ओपनिंग माउथ हो गया, नॉस्ट्रिल हो गया, हमारा एयर ट्यूब हो गया, है ना, हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट हो गया, हमारा एनल ट्यूब हो गया, वेजाइनल ट्यूब हो गया, यूरेथ्रा हो गया। तो जो भी ओपनिंग है बॉडी की, ठीक है, वहाँ से पैथोजन एंटर कर सकता है। तो जो भी ओपनिंग होती है बॉडी की, उस ओपनिंग में भी हमारे पास बैरियर्स होते हैं। जैसे कि वहाँ म्यूकस बनेगा या तो पीएच एसिडिक होगा, या तो म्यूकस बनेगा या तो पीएच एसिडिक होगा, ठीक है। तो एसिडिक पीएच भी ग्रोथ को रोकता है किसी भी माइक्रोब का, और एंट्री से रोकेगा। और म्यूकस भी क्या करता है, कोई भी माइक्रोब को ट्रैप कर लेगा, ट्रैप करने के बाद म्यूकस बाहर निकल जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल भाई, जैसे हम एयर इनटेक लेते हैं। तो भाई आपको बता दूँ, बहुत सारा जो एयर में आपको बता दूँ बेटा, आप जो सांस ले रहे हो, एयर अंदर ले रहे हो, ये बहुत प्यूरिफाई नहीं होता है। इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, वायरसेस होते हैं, फंगाई होते हैं, आपको बता दूँ, समझ आ रहा बात? बैक्टीरिया, फंगाई और वायरसेस होते ही हैं। आप जो एयर में सांस ले रहे हो, एकदम डेफिनेटली होता है, थोड़ा बहुत होगा लेकिन होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट प्योर नहीं होता है एयर, ठीक है। लेकिन वो हमारे को कोई इन्फेक्शन नहीं पहुँचा सकता। क्यों? पहले तो वो जब हम एयर अंदर लेते हैं तो बेटा एल्वियोलाई में जाने से पहले ही वो म्यूकस ट्रैप कर लेता है उसको, म्यूकस ट्रैप कर लेता है। ध्यान से समझते जाना जो बता रहा हूँ, फिजिकल बैरियर, बॉडी में अंदर घुसना चाहता है पैथोजन, तो अब जब वो यहाँ से नहीं घुस पाएगा तो ओपनिंग से घुसेगा, ओपनिंग में घुसेगा तो फॉर एग्जांपल नॉस्ट्रिल के थ्रू लंग्स में जाना चाह रहा है, तो लंग्स में जाने से पहले म्यूकस आएगा, म्यूकस ट्रैप कर लेगा, ट्रैप करने के बाद बेटा वहीं पर वो ट्रैप हो जाएगा और उसकी डेथ हो जाएगी। बहुत ज्यादा अगर घुसने की कोशिश होगा तो फिर म्यूकस ज्यादा बनेगा, ज्यादा म्यूकस बनेगा तो क्या होगा कि फिर म्यूकस को बाहर निकाला जाएगा, और बाहर कौन निकालेगा? सीलिया बाहर निकालेगा। हमारे में सिलिएटेड एपिथेलियम होता है, आपको मालूम है ट्रैकिया में, तो सीलिया प्रोपेल करेगा बाहर की तरफ म्यूकस को और खांसी के द्वारा हम उसको बाहर कर देंगे, या तो कई लोग अंदर पी जाते हैं, ठीक है, ठीक है। तो अब ये एक बात हो गई, लेकिन लंग्स तक चला गया तो लंग्स में डस्ट सेल्स होते हैं, लंग्स में डस्ट सेल्स होते हैं। डस्ट जो होता है वो एक फैगोसाइटिक सेल्स होते हैं। कोई भी माइक्रोब हो, चाहे फंगाई हो, ठीक है, चाहे बैक्टीरिया हो, वायरस हो, उसको वो खा के डाइजेस्ट कर देते हैं फैगोसाइटिक सेल्स, ठीक है। तो ये तो हो गया बेटा, ऐसे ही रुक गया। अभी तो बेटा ब्लड तक तो पहुँचे ही नहीं पाया है, समझ रहे हो, इतने बैरियर्स हैं हमारी बॉडी में, ब्लड तक तो पहुँच पाया। एनल कनाल के थ्रू जाएगा तो भैया उसमें भी म्यूकस बनते हैं, समझ आ रहा है, वहाँ भी फैगोसाइटिक सेल्स होते हैं। देन उसके बाद अगर आप, आप जो खाना खाते हो शुद्ध होता है बहुत, उसमें कोई बैक्टीरिया वायरस नहीं होता, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है।
नहीं।
आप कुछ भी खाते हो तो उसमें कुछ ना कुछ बैक्टीरिया वायरस बॉडी में जाता ही है, फंगाई जाता ही है, समझ आ रहा बात। लेकिन जैसे ही हम खाना खाते हैं, गटकते हैं, तो हमारे जो स्टमक में एसिड बनता है, वो एसिड मेनली सबको डाइजेस्ट कर देता है, किल कर देता है, समझ आ रहा है। इसीलिए हमारे जो ऋषि मुनि हैं, हमारे जो पूर्वज हैं, उन्होंने कहा है कि खाना खाने के 45 मिनट या एक घंटे तक के पानी नहीं पीना चाहिए, ठीक है, उससे हमारे पेट की आग बुझ जाएगी।
आएगी।
उनका कहने का मतलब ये था, आप कुछ भी खाओ, कहीं भी खाओ, कैसा भी खाओ, भैया आप पानी मत पियो, सब डाइजेस्ट हो जाता है। मैं आपको बता रहा हूँ, फूड पॉइजनिंग का सबसे बड़ा रीजन होता है खाने के बाद पानी पीना। क्या बोला मैं? फूड पॉइजनिंग का बहुत बड़ा रीजन होता है खाना खाने के बाद पानी पीना। क्यों? क्योंकि थोड़ा बहुत भी बासी खाना है या उसमें जो बैक्टीरिया है वो बॉडी में गया तो फिर एसिड के द्वारा वो किल नहीं होता है, तो फिर बॉडी में चला जाएगा, ठीक है। चलो, समझ आ रहा बात आप लोगों को?
तो पानी कब पियेंगे सर?
Yes sir.
पैंतालीस मिनट से एक घंटे बाद।
खाना खाने
खाना खाने
खाना खाने के बाद
कम से कम पंद्रह मिनट तो आधा घंटा।
मैं एक घंटा पानी नहीं पीता हूँ। मिनिमम मिनिमम एक घंटा पानी नहीं पीता हूँ। कुछ भी खाओ सब डाइजेस्ट हो जाता है। समझ आ रहा है? कम से कम 45 मिनट से एक घंटा तक पानी नहीं पीना चाहिए। बीच में तो और नहीं पीना चाहिए, जहर है वो पानी। ऐसा बोला गया है हमारे पूर्वजों के द्वारा कि खाना खाते खाते बीच में पानी पीना एक जहर के जैसे होता है। ठीक है? समझ आ रहा बात? चलो वो एसिड को डाइल्यूट कर देता है। चलो हो गया ये ज्ञान की बात है। Then उसके बाद और जो भी ओपनिंग है, जैसे वेजाइनल ओपनिंग है है ना? वेजाइनल ओपनिंग के थ्रू अगर एंटर करेगा तो मैंने आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम में बता ही दिया है कि वेजाइना और सर्विक्स का जो पीएच होता है वो क्या होता है?
एसिडिक।
एसिडिक होता है। तो माइक्रोब का इन्फेक्शन हाँ माइक्रोब जो रहता है वहाँ पर ट्रैप हो जाएगा।
ऐसे।
हम्म।
समझ आ रहा है बेटा? ठीक है?
यस।
तो फ़िज़िकल बैरियर में क्या क्या आएगा भैया? स्किन म्यूकोसा ठीक है? Then अभी मैंने आप लोगों को बताया फिजियोलॉजिकल बैरियर क्या क्या बताएगा भैया फिजियोलॉजिकल बैरियर में? बॉडी स्किन म्यूकोसा से अंदर चला गया एसिड पीएच ठीक है? एसिडिक एनवायरनमेंट ठीक है? पीएच जो भी एसिडिक एनवायरनमेंट होता है पीएच होता है है ना? सिक्रीशंस है बॉडी के, ये सब होगा। अब देखो, फिर से एक और चीज़ देखते हैं। मतलब पीएच और एसिड ये सब तो हम लोगों ने देख लिया, ठीक है? और भी सिक्रीशंस बॉडी के body secretions body secretions body secretion मतलब जैसे हमारे आँसू हो गए, है ना टीयर हो गया, हमारा जो पसीना होता है, वो भी जो भी पैथोजन होता है उसके लिए अच्छा नहीं होता है, पसीना जो होता है ना बॉडी का, उसमें भी क्या बोलते हैं बेटा एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स होते हैं, सलाइवा हो गया हमारा, ठीक है तो ये क्या फिजियोलॉजिकल है मतलब बॉडी कोई चीज़ सिक्रीट कर रही है, ठीक है तो ये हो गया हमारा बॉडी का सिक्रीशंस। Then उसके बाद आप लोग इमेजिन कर पा रहे हो कि बैक्टीरिया वायरस कहाँ से कहाँ स्किन पहले रोकेगा, म्यूकस मेम्ब्रेन, then उसके बाद अगर म्यूकस मेम्ब्रेन नहीं है तो फिर बॉडी का सिक्रेशन जैसे एसिडिक पीएच हो गया, है ना, कोई पीएच अल्कलाइन हो गया, है ना, अल्कलाइन कंडीशन हो गया, एसिडिक कंडीशन हो गया, बॉडी का सिक्रेशन हो गया।
हम्म।
अब इसके बाद बॉडी में अब घुस ही गया, मतलब ब्लड में आ गया। तो ब्लड में आने के बाद क्या होगा बेटा, कोई भी पैथोजन है, फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया, ये क्या करते हैं, ये मेनली जब ग्रोथ करेंगे, ये जब ग्रोथ करेंगे तो क्या होगा कि जब भी बैक्टीरिया ग्रोथ करता है तो ऑब्वियसली कोई ना कोई चीज को यूटिलाइज करता है, खाएगा, कोई चीज को यूटिलाइज करेगा, खाएगा, कोई भी माइक्रोब हो, सेल को खाएगा या फिर जो भी हमारा मटेरियल है खाएगा। और अब कोई चीज खाएगा तो सीधी सी बात है वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव भी करेगा, सीधी सी बात है, जाएगा कहाँ वरना? कोई भी चीज़ अगर इनटेक करता है तो वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव भी होगा। तो ये इनका जो एंडोटॉक्सिन्स होता है, समझ आ रहा बात? तो बॉडी का जो भी उनका वेस्ट प्रोडक्ट होता है, वो एक प्रकार का टॉक्सिन होता है, ठीक है? तो वो हमारे ब्रेन में जाता है और ब्रेन उसको पहचानता है और क्या करता है, उसको लगता है कि भैया बॉडी में कोई अनवांटेड चीज़ पहुँच चुका है, अब उसके ग्रोथ को रोकना है। तो फिर क्या करेगा, हाइपोथैलेमस क्या करेगा बेटा, टेम्परेचर रेस करना चालू कर देगा, ठीक है? तो टेम्परेचर रेस करेगा तो क्या होगा, हमको फीवर आ जाता है, फिर हमको फीवर आ जाता है। समझ पा रहे हो आप लोग? ये ब्लड में घुसने की बात की बात कर रहा हूँ, ये हम, है ना, टेम्परेचर Rise हो जाएगा।
Yes sir. Yes.
High fever, fever अगर ज़्यादा होगा तो भाई क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो क्या होगा भैया, कोई भी एंजाइम हाई टेम्परेचर पे काम नहीं करते हैं, तो माइक्रोब का भी जो एंजाइम है हाई टेम्परेचर पे काम नहीं करेगा। तो फीवर में आपको बहुत अच्छा फील नहीं होता है क्योंकि बॉडी का मेटाबॉलिक एक्टिविटी स्लो हो जाता है, एकदम हमको अजीब सा लगता है, अच्छा नहीं लगता है। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बॉडी ऑर्गन बहुत अच्छे से काम नहीं कर पाते हैं, ब्रेन भी इवन काम नहीं कर पाता है। लेकिन ब्रेन को मालूम है कि भैया इसको रोकना पहले जरूरी है, बाकी चीज बाद में देखेंगे। लेकिन इस चक्कर में कई बार फीवर ज्यादा हो जाता है और बॉडी को ही नुकसान होता है, वो एक अलग चीज है, बट ये एक मैकेनिज्म होता है किसी भी माइक्रोब को रोकने का। तो फीवर आ रहा है, सीधी सी बात है, बॉडी में कोई ना कोई पैथोजन है जो कि हार्मफुल सब्सटेंस रिलीज कर रहा है, उसको पायरोजेनिक सब्सटेंस बोलते हैं, मतलब ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि फीवर कॉज करता है। कहां पर भैया? हाइपोथैलेमस में। समझ आ रहा बात? तो ये फीवर होगा, फीवर होगा तो माइक्रोबियल ग्रोथ इनहिबिट होगा। अभी भी हम कहाँ नहीं आए हैं, हम इम्यूनिटी में नहीं आए हैं, ये सब इन्नेट इम्यूनिटी है, ये सब इन्नेट इम्यूनिटी है। समझ आ रहा है? ये पहले से ही है, ऐसा होता ही है, चाहे बच्चे हो चाहे कोई भी हो। बच्चों को भी बुखार आता है, मालूम है आपको, है ना?
Yes.
चलिए ये हो गया। Then उसके बाद आता है बेटा, अब बॉडी जो है उसको मालूम चला है कि भैया खूब सारा माइक्रोब है, फीवर कॉज करो, फीवर होगा तब तक समय मिल जाएगा हमारी बॉडी के कुछ सेल्स को काम करने के लिए, मतलब एक्टिवेट होने के लिए। तो हमारी बॉडी के कुछ ऐसे सेल्स होते हैं जो हमेशा रेडी रहते हैं, लेकिन उनको एक्टिवेट होने के लिए, मल्टीप्लाई होने के लिए टाइम चाहिए रहता है, ठीक है, सोचने समझने के लिए। Then उसके बाद आता है बेटा सेलुलर बैरियर। तो सेलुलर बैरियर कब काम करेगा? जब बॉडी में घुस ही गया, यहाँ से रुका, यहाँ से रुका, ये रोक दिया, उसके बाद अब बॉडी सिक्रेशन जो भी है सब रोक दिया, उसके बाद अब बॉडी में घुस ही गया तो फीवर पहले होगा, ठीक है, कुछ समय मिल जाएगा बॉडी को एक्टिव होने के लिए, फिर सेलुलर बैरियर काम करेगा। तो सेलुलर बैरियर का मतलब होता है कि हमारी बॉडी में जो सेल्स होते हैं वो सेल, ठीक है, इम्यूनिटी के जो सेल्स होते हैं वो पैथोजन से हमको बचाते हैं। तो सेलुलर बैरियर में दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक होता है बेटा फैगोसाइटिक और दूसरा होता है नॉन फैगोसाइटिक। अब फैगोसाइटिक क्या होता है, नॉन फैगोसाइटिक क्या होता है?
वाले नहीं।
फेगोसाइटिक सेल वो होते हैं कि जैसे ही देखेंगे माइक्रोब को उसको खा जाएँगे और फेगोसाइटोसिस कर देंगे मतलब उनको खा के पूरा डाइजेस्ट कर देंगे। समझ आ रहा बात? बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कई बार आया एग्ज़ाम में। फेगोसाइटिक सेल्स क्या होते हैं? फेगोसाइटिक सेल्स और ये नॉन फेगोसाइटिक सेल्स ठीक है? तो फेगोसाइटिक सेल में दो इंपॉर्टेंट सेल है जिसका नाम आपको बिल्कुल नींद में भी याद होना चाहिए। <clears throat> क्या? P M N L that is poly और इसको हम न्यूट्रोफिल भी बोलते हैं। अब मैं जिससे पूछूँगा वही बताएँगे। मैं जिससे पूछूँगा वही बताएँगे। चलो बताओ भाई। <clears throat> हम्म, हंसिका न्यूट्रोफिल कौन सा टाइप का डब्ल्यूबीसी है? ग्रेनुलोसाइट या ए ग्रेनुलोसाइट
सर क्वेश्चन क्या था?
न्यूट्रोफिल क्वेश्चन ये है कि न्यूट्रोफिल कौन सा टाइप का डब्ल्यूबीसी है? ग्रेनुलर या ए ग्रेनुलर
सर ग्रेन्युलर
बताओ भाई तृप्ति।
Sir granular.
साक्षी। साक्षी। साक्षी सो रही हो क्या? पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्ट नहीं है बेटा आप लोगों को? अनम्यूट नहीं हो रहा है? हम्म, कोई बात नहीं। वो मैसेज में ही बताओ ग्रेनुलर या ग्रेनुलर न्यूट्रोफिल किस टाइप का डब्ल्यूबीसी है? ग्रेनुलर या ए ग्रेनुलर नहीं याद है।
granular
बताओ भाई गौरी। क्या हो गया बेटा गौरी? पी एम एन एल का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा एग्ज़ाम में आता है पॉली बता चुका हूँ ये तो मैं आप लोगों को यार।
Polymorphonuclear lymphocyte
polymorpho nuclear
Leukocyte.
Leukocyte ठीक है? समझ आ रहा बात? और एक होता है बेटा मोनोसाइट। मोनोसाइट क्या है? ग्रेनुलर या ग्रेनुलर
A granular
agranular
A granular.
granular ठीक है? तो फेगोसाइटिक सेल दो हैं, ये मैंने आप लोगों को ब्लड के समय में बताया था कि पाँच डब्ल्यूबीसी that is क्या क्या बेसोफिल है ना? न्यूट्रोफिल एसिडो
Eosinophils
eosinophil.
Eosinophil Monocyte lymphocyte में से दो ही डब्ल्यूबीसी होते हैं जो फेगोसाइटिक होते हैं, है ना?
Eosinophil.
monocyte and
और
Monocytes and neutral.
Monocyte and neutrophil ठीक है? तो ये फैगोसाइटिक सेल है बेटा हमारे पास। नॉन फैगोसाइटिक सेल में होता है एनके सेल ये भी एक प्रकार का है डब्ल्यूबीसी है एनके सेल्स ठीक है? Natural killer cells natural killer cells लिख लेना। एनके सेल मतलब नेचुरल किलर सेल ये लिम्फोसाइट का मॉडिफिकेशन होता है it type of lymphocyte it is a type of lymphocyte lymphocyte का मॉडिफिकेशन होता है ये। क्लियर हो रहा है इतना?
Yes sir.
तो ये तो लिम्फोसाइट हुआ ना
क्लियर है?
पर ये उसको मारता नहीं है।
सर एक नेचुरल लिम्फोसाइट और एक किलर लिम्फोसाइट।
हाँ ये लिम्फोसाइट का मॉडिफिकेशंस होते हैं बेटा ये। नॉर्मल वाले नहीं होते हैं, ये उनका मॉडिफिकेशंस होते हैं। ठीक है? छोटे छोटे सेल्स होते हैं ये। ये उनको मारता है ना बेटा ये। ये फेगोसाइटिक सेल है नॉन फेगोसाइटिक सेल है तो दोनों मारने के लिए बने हैं। तो ये जो नेचुरल किलर सेल है, ये क्या करता है? जैसे फॉर एग्जांपल ये बैक्टीरिया है तो ये क्या करेगा? इसके ऊपर बैठेगा और इसमें छेद कर देगा और निकल जाएगा चुपचाप। ठीक है? तो जैसे ही इसमें छेद करता है, ये एनके सेल है। ठीक है, ये एनके सेल है। जैसे इसमें ये छेद करेगा, परफोरेशन करेगा तो क्या होगा? क्या होगा?
बैक्टीरिया का मेटाबॉलिज्म गड़बड़ाएगा।
जैसे ही छेद करेगा, सारा का सारा पानी अंदर घुस जाएगा। भाई, ये कहाँ है भैया? फ्लूइड, जो भी हमारा बॉडी का फ्लूइड है, ये इसके अंदर घुस जाएगा, पानी अंदर घुसेगा। फ्लूइड अंदर घुसेगा तो सेल बस्ट हो जाता है। ये बहुत खतरनाक लोग हैं एनके सेल ठीक है? तो ये सीधा ड्रिल करके निकल जाता है। बाकी होता रहेगा जो होना है। ऐसे ही हो गया ना बेटा, बम लगा के निकल गए। फटेगा अपना, बाद में जब भी फटना है, ऐसा है। बम लगा के निकल गए। ठीक है, ये लोग पूरा खा जाते हैं। क्लियर है यहाँ तक?
Yes, sir.
Then उसके बाद आता है साइटोकाइन बैरियर। ठीक है, चौथा जो रहेगा हमारा साइटोकाइन बैरियर। चलिए, साइटोकाइन बैरियर क्या होता है बेटा? वायरस इन्फेक्टेड सेल जो रहता है वो क्या बनाता है? इंटरफेरॉन्स। ठीक है, साइटोकाइन बैरियर बाय इंटरफेरॉन्स। किसके द्वारा? इंटरफेरॉन्स। इंटरफेरॉन्स क्या होते हैं? Viral infected cell. Viral infected cell क्या करते हैं? या है ना, वो लोग जैसे ही वायरस इन्फेक्ट हो गए तो वो लोग एक प्रोटीन सब्सटेंस रिलीज़ करते हैं अपने आजू बाजू के सेल्स के लिए। ठीक है, इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन क्या करता है बेटा? इंटरफेरॉन आजू बाजू के जितने सेल्स हैं उनका, हाँ,
ट्यूमर
उनको पता
उनका मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्टॉप कर देता है। ठीक है, मतलब जो भी जेनेटिक ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन है उसको बंद कर देगा। ठीक, उससे क्या होगा? जेनेटिक ट्रांसलेशन अगर बंद हो गया उससे क्या होगा?
सर फर्दर सेल्स नहीं बनेंगी।
भाई सीधी सी बात है, अगर किसी भी सेल का ट्रांसलेशन इनिबिट हो गया तो क्या होगा? कोई प्रोटीन नहीं बनेगा। समझ आ रहा बात? कोई भी नया प्रोटीन सिंथेसाइज नहीं होगा। तो बेटा वायरस क्या करता है? वायरस किसी सेल में घुसा, अपना जेनेटिक मटेरियल को उस सेल के जेनेटिक मटेरियल के साथ इनकॉर्पोरेट किया, ऐड कर दिया। उसके बाद वायरस क्या करेगा? पहले रेप्लिकेशन करेगा जेनेटिक मटेरियल का, अपने लिए जेनेटिक मटेरियल बनाएगा। उसके बाद भैया उसको घर भी तो चाहिए वायरस को, तो वो प्रोटीन कोड बनाएगा। और प्रोटीन जब भी बनता है कैसे बनता है? ट्रांसलेशन के थ्रू। समझ आ रहा है? एंजाइम बनाएगा। वायरस क्या बनाएगा? पहले जेनेटिक मटेरियल बनाएगा, देन प्रोटीन कोड बनाएगा जिसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होता है वायरस का, एंड अपने लिए एंजाइम्स बनाएगा। समझ आ रहा बात? तो भैया एंजाइम और प्रोटीन बनते किस प्रोसेस से हैं? डीएनए के थ्रू, ट्रांसलेशन के थ्रू, ट्रांसक्रिप्शन then translation.
ट्रांसलेशन
समझ आ रहा है? ट्रांसलेशन के थ्रू ही तो प्रोटीन या एंजाइम बनता है। तो ये प्रोसेस को क्या होता है? इंटरलुकिन जो रहता है ये सब ब्लॉक कर देता है। समझ आ रहा है बात? इंटरफेरॉन जो रहता है ब्लॉक कर देगा। समझ आ रहा है? इंटरफेरॉन क्या करता है? वायरस इन्फेक्टेड सेल्स क्या रिलीज करेगा? इंटरफेरॉन अपने आसपास के सेल्स में क्या करेगा? वो ट्रांसलेशन को इनहिबिट करवा देगा, ताकि वायरस अगर अंदर घुसे, अगर घुस भी गया तो भी क्या होगा बेटा? क्या होगा? वायरस अंदर घुस भी गया तो क्या होगा?
अपना रेप्लिका नहीं बना पाए।
वो मल्टीप्लाई कर ही नहीं पाएगा, तो खत्म हो जाएगा वो सेल। बाद में हमारा जो सेल होता है ना, हमारे जो डब्ल्यूबीसी होते हैं, फैगोसाइटिक सेल्स, ये महाशय, ये लोग हमारे वो सेल जिसमें वायरस अंदर घुसा है उसको खा जाते हैं।
आ जाए।
समझ आ रहा है? तो सेल को खा जाएँगे तो वायरस भी गया, डाइजेस्ट हो जाएगा। समझ आ रहा बात? तो भाई खुद तो जा रहा है ना सेल, खुद तो जा रहा है, अब वो तो गया, वो तो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अपने भाई बंधुओं को बचा लेता है वो।
हम्म। वो को बचा।
इससे वायरस का ग्रोथ रुकता है हमारी बॉडी में। समझ आ रहा है?
Yes sir.
समझ आ रहा है? मैं बहुत स्लो जा रहा हूं, मैं बहुत स्लो जा रहा हूँ।
इंटरल्यूकिन क्या बोल रहे थे?
वो अलग केमिकल है, उसको मैं बाद में बताऊंगा, वो एक अलग चीज होता है। समझ आ रहा है?
इंटरफेरॉन भी एक केमिकल है ना?
इंटरफेरॉन, हाँ वो भी एक केमिकल है, उसको अपन बाद में देखेंगे। वो भी एक मैसेंजर होता है, डब्ल्यूबीसी का एक सिग्नल होता है, है ना, उसको अपन आगे नेक्स्ट जो भी लेक्चर होगा उसमें बताएंगे। समझ आया आप लोगों को साइटोकाइन बैरियर?
ये
Yes
हाँ
वायरस के केस में होता है
sir.
हाँ, ये वायरस इन्फेक्ट, हाँ वायरस इन्फेक्टेड सेल के द्वारा ही ये ऑपरेट होता है, मतलब इंटरफेरॉन्स के द्वारा ही होता है ये।
साइटोकाइन
ठीक है?
सर ट्रांसलेशन ही तो बस रुकना है ना रेप्लिकेशन तो हो ही सकता है और ट्रांसक्रिप्शन भी हो ही सकता है।
तो उससे क्या फ़ायदा होगा? बैक्टीरिया अपना जेनेटिक मटेरियल बना भी लिया फॉर एग्जांपल उससे क्या होगा? बैक्टीरिया को पूरा का पूरा कंप्लीट बनने के लिए क्या क्या चाहिए? जेनेटिक मटेरियल चाहिए प्रोटीन कोड चाहिए जिसमें जेनेटिक मटेरियल रहेगा, ठीक है? और एंजाइम्स चाहिए। भाई एंजाइम होगा तो ही क्या होगा? वायरस एक्टिवेट हो सकता है, बिना एंजाइम के वो कुछ नहीं कर सकता। दूसरा चीज़, प्रोटीन कोट नहीं होगा तो भैया जेनेटिक मटेरियल रहेगा किसमें? वो तो फंस गया ना फिर वहाँ जाके, गया?
यानी इंटरफेरॉन से ट्रांसलेशन रोकता है आसपास के सेल्स के।
फिर जब तक हाँ आसपास के सेल का पूरा ट्रांसलेशन रोक देगा। तो भैया सीधी सी बात है ना तो वो सेल वो सेल भी तो कुछ नहीं कर पाएगा ना, वो सेल भी मेटाबॉलिस मेटाबॉलिज्म नहीं चला पाएगा।
फिर सेल खुद ही डिस्ट्रॉय हो जाता
मेटाबॉलिक एक्टिविटी रुक गया ना उस सेल का तो। समझ आ रहा बात आप लोगों को?
है। हाँ।
ना ही वो सेल डिवाइड हो पाएगा, ना ही मेटाबॉलिक एक्टिविटी कर पाएगा। ये तो एक प्रोसेस है। भाई अगर सेल डिवाइड होगा तो वायरस का भी जो जेनेटिक मटेरियल वो भी डिवाइड होते जाएगा ऐसे में तो। समझ आ रहा है? तो भैया हमको वायरस का सेल जो जेनेटिक मटेरियल है या फिर उसका जो प्रोटीन कोड है उसको तो बनाने से रोकना है ना। तो फिर ये क्या करता है? पूरा मेटाबॉलिक एक्टिविटी को बंद करवा देता है। क्यों? वायरस से इन्फेक्ट हो गया ना अगर वो। वायरस से अगर इन्फेक्ट हो गया तो और अगर वायरस से इन्फेक्ट हो गया तो फिर फिर वो एक केमिकल रिलीज़ करते हैं जिससे कि ये जो फेगोसाइटिक सेल्स हैं उनको मालूम चल जाता है कि इसके अंदर वायरस घुसा हुआ है तो उस सेल को खा जाता है। अगर वो नहीं घुसा है तो कुछ नहीं करेगा और वायरल ग्रोथ, वायरस का ग्रोथ जैसे ही खत्म हो गया, सारे सेल्स फिर नॉर्मल मोड पे आ जाते हैं। तो ये बहुत अच्छा मैकेनिज्म होता है बॉडी का, है ना, हर एक चीज से लड़ने का। इसीलिए ना अपनी बॉडी को सबसे पहले ना बहुत अच्छा रखना चाहिए, खाना पीना सोना, ठीक है, मेंटल स्टेटस, स्ट्रेस नहीं लेना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि हमारी बॉडी में इतनी ताकत है, इतनी ताकत है, मतलब हम बहुत सारी चीजों से लड़ने में सक्षम है। क्यों? क्योंकि बेटा इस दुनिया में जब बहुत सारे एनिमल्स का इवोल्यूशन हो रहा था तो भैया इवोल्यूशन के साथ में पैरासाइट भी इवॉल्व होते हैं, ठीक है, बहुत सारे पैथोजन भी इवॉल्व होते हैं according to according to host body, समझ आ रहा है? होस्ट की बॉडी के हिसाब से पैथोजन और पैरासाइट भी इवॉल्व होते जाते हैं, लेकिन फिर उसके अगेंस्ट कुछ इम्यूनिटी आती है, फिर उसके अगेंस्ट कुछ इम्यूनिटी आती है। ऐसा करते करते हमारी बॉडी जब बनी तो बेटा हमारी बॉडी में इतने सारे पैरासाइट पैथोजन से लड़ने की शक्ति ऑलरेडी आ चुकी है। क्यों? क्योंकि हमारे पूर्वज में वो थी, उनके पूर्वज में कुछ थी, उनके पूर्वज में कुछ थी, वो कुछ होते होते हमारे में बहुत कुछ है। समझ आ रहा बात? ठीक है, हम बहुत सारी चीज़ों से लड़ सकते हैं बेटा, बहुत सारे। हमारी बॉडी बहुत सारे अलग अलग एनवायरनमेंट में क्या कर सकता है, एडेप्ट हो सकता है। बहुत सारे एनवायरनमेंट में, ठंडी हो, गर्मी हो, बहुत सारे एनवायरनमेंट में। क्यों? क्योंकि हमारे पूर्वज वो एनवायरनमेंट झेल चुके हैं, वो एडेप्ट हो चुके हैं, उनके एनवायरनमेंट कुछ एनवायरनमेंट झेल चुके हैं, एडेप्ट हो चुके हैं। तो हमारे में तो बहुत सारी क्षमता है, बट ये है कि हम उस क्षमता का इस्तेमाल नहीं करते। समझ आ रहा बात?
Yes sir.